नमस्कार मैं कित्यागी गोलाई वी टेक्नोलोजी इसके ओफीचल यूटुब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ क्या आप भी एक टीचर और ले जाना चाहते हैं अपनी क्लासेस को उनलाइन तो बिलकुल सही जगे आप लोग आए हैं क्योंकि आज मैं इस वीडियो में एक छोटा सा डिस्केशन करूँगा कि कैसे आप अपनी ओफलाइन क्लासेस को उनलाइन ले जा सकते हैं और हाँ अगर आप हाइबरिड मोड में अपनी क्लासेस को चलाना चाहते हैं उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो लाऊँगा एक से दो दिनों के अंदर ही तो चली अब बात करते हैं कि आपको ओनलाइन क्लासेस सबसे पहली बात तो है कि आपको ओनलाइन जाना ही क्यों है देखें जब आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं किसी भी प्लेटपॉर्म पर या ओनलाइन स्टूडेंट के साथ जुड़ते हैं तो इस से आपकी बढ़ती है विजिबिलिटी प्लस रीच और इसके साथ ही आपको अपरचनिटीज मिलती हैं बेटर ग्रोथ की क्योंकि अगर आपका एक कोचिंग सेंटर है जहां पर 100 स्टूडेंट्स हैं शायद आप एक साल में मेनत करके उसको 300, 400, 500 कर लें शायद आप 5000 भी कर लें अगर बहुत जादा मेनत करें बट अगर आप बात करें online classes की तो यहां ऐसी कोई limit नहीं है अगर आपने अच्छी मेनत करी है अपनी videos पर सही से आपने market के gap को identify करा है students के pain point को समझा है और उन topics को आप लेकर आए हैं जो students जहां पर अक्सर अटकते हैं जहां skepticism prevail करता है अगर आप ऐसी topics पर videos बनाते हैं तो definitely आपकी videos चलेंगी और इसका benefit आपको मिलेगा आपके reach बड़ेगे, visibility बड़ेगे और आपको revenue भी अच्छा खासा मिलेगा बट यह सब शुरू करने के लिए कौन-कौन सी चीजे हैं जो आपको चाहिए I mean कौन-कौन सी products आपको needed है और इसके साथ ही कौन-कौन सी skills यहाँ पर आपको चाहिए तो चलिए आज इसी पर बात करते हैं सबसे पहली चीज़ अगर आप अपनी classes को online ले जाना चाहते हैं तो यह भरम मत रखिएगा कि आपको ऐसा digital board ही चाहिए अगर आपके पास शुरू में fund का कोई issue है या आप एकदम से invest नहीं करना चाहते हैं किसी भी product में तो आप simply क्या करिए SE एक tab खरीद लीजे मैंने इस tab को connect किया हुआ है अपने board से यह tab easily आपके android tab से phone तक से even आपके laptop से भी connect हो जाते हैं यहाँ पर आप simply जो भी लिखेंगे यहाँ मैं board on कर लेता हूँ इसका writing यहाँ पर अगर मैं कुछ भी लिख रहा हूँ तो आप लोग देख रहे हैं कि वो उपर की तरफ visible होगा बहुत easily बट यहाँ पर आपको issue क्या आएगा देखिए यह जो एक tablet है without display है यह market में easily 4 से 8000 की range में आपको देखने के लिए मिल जाएगे बट यहाँ पर आपको habit बनानी पड़ेगी क्योंकि इस वाली writing tab में कोई भी display नहीं होती है और हाँ अगर आप इसके with display वाले version पर जाएगे तो वो आपको अच्छी quality में यानि 11 इंच के आसपास 17 से 18000 में देखने के लिए मिल जाएगा बट इसके अलावा अगर आपका budget थोड़ा भी जादा है और आप initially invest करना चाहते है that this digital board is a good option for you बट क्या सिर्फ digital board ही काफी है classes को online ले जाने के लिए तो चलिए इसी पर बात करते हैं देखें मेरे हिसाब से जो जो यहाँ पर आपको product चाहिए वो है सबसे पहला एक digital board मैं लिख देता हूँ आप एक digital board ये digital board की जगे आप कोई traditional board भी यहाँ पर choose कर सकते हैं अगेन अगर कोई भी यहाँ पर जटरी इशू है या अप मेरी तरह एक cautious इंसान है जो शुरू में बहुत ज़्यादा investment नहीं करना चाहता अब यह जो board यानि traditional board या digital board है तो लिखने के काम आएगा इसके लावा आपका face भी तो students को देखना चाहिए क्योंकि class को तभी engaging लगेगी जब आपका भी face students को दिखेगा आपके expression दिखेंगे आपके छोटे-छोटे चुटकले हैं जो आप सुनाएंगे वो लतीफे वो सारी चीज़े जो students को पसंद आने वाली है उसके लिए आपको चाहिए camera भी और यहाँ पर देखिए लिखने का काम हो गया है दिखने का काम हो गया आप बाता था है आवाज की आपकी आवाज उन तक जाए ही उसके लिए चाहिए यहाँ पर आपको एक microphone अब इसके बाद भी जैसे मेरा चेहरा यहाँ पर आपको clear नजर आ रहा है अब यानी चेहरे को clear दिखाने के लिए आपको चाहिए एक lighting setup भी अब ये तो वो products है जो आपको चाहिए इसके अलावा आपको चाहिए एक platform जहाँ पर आप अपनी classes को live ले जा सके अब वो platform यहाँ पर YouTube भी हो सकता है Zoom भी हो सकता है Google Meet हो सकता है यह इसके अलावा आपकी खुद की app हो सकती है और मैं आपको एक चीज बहुत बहतरीन बता दू कि आप अपनी app गुलाई वी technologies से भी बनवा सकते हैं वो भी बहुत कम दामों पर जी हाँ और यह जो app है आपको unlimited storage के साथ मिलती है और यहां पर आप one time में five terabyte तक की video upload कर सकते हैं यानि कोई भी आपको technical issue नहीं आने वाला और हाँ इसके साथ ही आपको मिलती है 24 by 7 support अगर आप यह app हमारे through बनवाते हैं अब यह कुछ product and services हैं जो आपको needed रहेंगी यह service का part है app यह वो products हैं जो आपको चाहिए ही चाहिए अगर आप अपनी classes को live ले जाना चाहते हैं बट इसके लागा कुछ और skills भी हैं आपने अपनी video बना ली आपके पास content अच्छा है because you are a teacher आपने उस content को अच्छा present किया क्योंकि आप को चीज काफी सालों से करते आ रहे हैं बट उसके बाद भी अगर आपकी video सही तरीके से upload नहीं हुई वहाँ पर अच्छी editing नहीं हुई तो आपकी video नहीं चलेगी ऐसा होता है अक्सर मैं यहाँ पर यह question नहीं उठा रहा कि यहाँ पर आपकी skill में कमी है बट actually मैं आप भी जानते है जब भी कोई चीज online जाती है तो जो दिखता है वही दिखता है याँ यहाँ पर आपका sound भी अच्छे से edit होना चाहिए आपकी video भी properly edited यहाँ पर होनी चाहिए याँ आपको चाहिए एक technical person for editing and video uploading इन दोनों टास्क के लिए अब काफी जगे तो एक अच्छी बात है मैंने देखा है काफी सारे teachers हमारे पास जो आता है वो काफी advanced है कुछ तो मुझसे भी जादा होश्यार है वो editing भी जानते हैं वो video upload करना भी जानते हैं वो live stream करना भी जानते हैं और उनको कोई भी equipment चलाने में कोई दिक्कत नहीं होती बट कुछ वहाँ पर teachers ऐसे भी हैं जो somewhere मेरे जासे हैं जो उतने tax-heavy नहीं हैं उनको time लगता है किसी भी technology को adopt करने में तो उनके लिए चीज बहुत जादा matter करती है क्योंकि उनके पास skill है अच्छा पढ़ाने की अच्छा प्रिजेंट करने की बट उस चीज को वो properly market नहीं कर पाते हैं और यहीं पर issue आता है यहीं पर चीज़े थोड़ी सी down हो जाते हैं तो जब भी आप plan करें अपनी classes का online ले जाने का तो please मेरी आप लोगों को सला है कि professional person एक technical आदमी जरूर रखें जो आपके लिए सारे काम कर पाए उसके लाबा कुछ छोटी-छोटी tips मैं आप लोगों को देना चाहूंगा जैसे जब भी आप अपनी classes का online ले जा रहा है क्या YouTube पर भी आपका watch time बढ़ेगा और somewhere आपकी वीडियो की जो frequency आइमिन जस तरह से वो लोगों को show होता है वहाँ पर भी आपको एक इजाफा देखने के लिए मिलेगा तो इस तरह की certain tricks आप लोग लगाईएगा So I am the technical person for you नीचे comment section में दिये गए numbers पर आप मुझे call करियेगा और मैं definitely आप लोगों की help करूँगा और इसी के साथ मैं आप से लेता हूँ अलवेदा धैन्यवार